Hello students, welcome back to Duggal education. आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं एक ऐसे जो है Importance of trees, जो हम हिंदी में लेकर आए हैं। जो आपके एग्ज़ाम हो रहे हैं आजकल, उसमें ये जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा आपसे पूछा जा रहा है, तो हम इसको बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए इस वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं आप सभी बच्चों के लिए। तो सबसे पहले जब आपको इसको शुरू करना है तो आप वृक्ष को पेड़ लिख सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या लिखना चाहेंगे। वृक्ष प्रकृति की वो देन है जिसके बिना हमारे जीवन का अस्तित्व नहीं है। वृक्ष के बिना पृथ्वी पर जीवन की कल्पना करना असंभव है। वृक्ष हमारा सबसे घनिष्ठ मित्र है। पृथ्वी पर जीवन प्रदान करने वाली ऑक्सीजन और पानी प्रदान करने वाला मुख्य साधन वृक्ष ही है। ऑक्सीजन प्रदान करने का कार्य और कोई नहीं कर सकता और वृक्षों के बिना पानी की कल्पना करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आपको क्या लिखना है। वृक्षों से हमें हवा, पानी, खाने पीने की सामग्री, ईंधन, वस्त्र, जानवरों का चारा और कई कार्यों में प्रयोग करने के लिए लकड़ी भी मिलती है। वृक्ष पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर बदले में हमें ऑक्सीजन देता है। हम ये कह सकते हैं कि वृक्षों के कारण ही मनुष्य को अपनी आधारभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के संसाधन प्राप्त होते हैं। चलिए आगे देखते हैं। आजकल हम इंसान अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए वृक्षों को तेज़ी से काटते जा रहे हैं, जिसके कारण वृक्षों की कमी से धरती पर ग्लोबल वार्मिंग, सूखा, भूमि कटाव जैसी कई समस्याएं अपना विकराल रूप लेती जा रही हैं। यदि हम इस प्राकृतिक समस्याओं से बचना चाहते हैं तो हमें वृक्षों के संरक्षण की ओर कदम उठाने ही होंगे। चलिए आगे देखते हैं। अंत में हमें चाहिए कि हमारे आसपास में हमें जितनी भी खाली भूमि दिखाई दे, यानी आपके आसपास जो भी खाली भूमि यानी ज़मीन है, हमें वहाँ पौधारोपण करना चाहिए, वहाँ पर पेड़ लगाने चाहिए और अपने घरों में भी गमलों में इस अमूल्य धरोहर को संरक्षित करना चाहिए। यानी आप अपने जो आसपास गमले हैं आपके घर में, उसमें भी कोई छोटे-छोटे पौधे लगाने चाहिए और इन्हें बचाना चाहिए। यदि यह छोटा सा कदम हर व्यक्ति उठाएगा तो पृथ्वी पर हम सब का जीवन खुशहाल रहेगा। हमारे द्वारा लगाया गया पेड़ सिर्फ हमें ही लाभ नहीं पहुंचाता, बल्कि आने वाली कई पीढ़ियों को लाभ पहुंचाता है। तो बच्चों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। एंड अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Duggal Education को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में दिए गए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। Thank you so much for watching this video. Thank you so much friends.